तो मैंने आपको हीमोग्लोबिन का पूरा ओवरव्यू दे दिया, अच्छे से समझा दिया हीमोग्लोबिन के बारे में, ठीक है? और उसके पॉलीपेप्टाइड चेन के बारे में, उसके जीन की आइडिया दे दी मैंने। मोटा मोटी बात यह है कि अल्फ़ा का दो जीन होता है, अल्फ़ा पॉलीपेप्टाइड का चेन का, और वो दोनों जीन के चार एलील, मतलब दोनों जीन के दो दो एलील, तो टोटल चार एलील हो गए, और वो सब प्रेजेंट होते हैं क्रोमोसोम इलेवेंथ के शॉर्ट आर्म पर, जबकि बीटा का क्रोमोसोम नंबर सिक्स्थ के शॉर्ट आर्म पर, सॉरी सिक्सटींथ के शॉर्ट आर्म पर, क्लियर? और उसके एक ही जीन होते हैं, दो एलील होते हैं। हम पहले देखने जा रहे हैं sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia, मैंने Sickle Cell Anemia का जिक्र पहले भी किया आप लोगों के सामने, लेकिन आज मैं उन बातों को फिर से एक बार जिक्र करता हूं जो डिसऑर्डर, मतलब कि जो हार्मफुल होता है, जो चीज, मतलब कि इसके सिम्टम्स से रिलेटेड जो बातें हैं वो मैं आज डिस्कस करने वाला हूं, मतलब कि क्लिनिकल डायग्नोसिस वो मैं आपसे जिक्र करने वाला हूं। बाकी इसके जेनेटिक बेसिस क्या क्या है, कैसे कैसे है, ये सब मैं पहले डिस्कस कर चुका हूं मल्टीपल एलीलिज्म जब हम पढ़ रहे थे, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि आपको पता है Sickle Cell Anemia एक प्रकार का ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, क्लियर। तो यह ऐसा कब होगा? जब Sickle Cell Anemia के केस में होता है कि बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन जो होता है, बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन को बनाने वाले जो जीन थे, आपको पता है उसके दो अलील होते हैं, उसमें ऐसा चेंज आए कि वो क्वालिटेटिव चेंज हो, मतलब अली बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन तो बने लेकिन वो नॉर्मल नहीं हो। ऐसा तब होगा। और इसको ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर में आपने क्यों रखा है? क्योंकि जो नॉर्मल बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन बनना था वो तो बना ही नहीं ना, वो तो बना ही नहीं। तो आइए आपको समझाते हैं और अच्छे से समझाते हैं। ये देखिए, आपको मैं कह रहा हूं कि ये क्या है आपका, ये क्रोमोसोम है, राइट? ये होमोलोगस पेयर ऑफ क्रोमोसोम है। और आपको पता है क्रोमोसोम कौन सा होगा? निशा बोलिए, अगर मैं बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन बनाने की बात कर रहा हूं तो ये क्रोमोसोम कौन सा होगा? जल्दी बोलिए।
Sixteenth chromosome.
Sixteenth number chromosome का ये जोड़ा है, राइट? और इसमें ये क्या है? ये डीएनए है, ठीक है, वो आपको पता है ये डीएनए है, ठीक है, इसमें भी डीएनए, राइट? तो अब मैं ये क्या है? डीएनए है, ये क्या है? ये डीएनए है, ठीक है। अब आपको मैं बताऊं बच्चों, डीएनए में क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया ना, डीएनए में कई सारे कोड होते हैं। जैसे मान लीजिए कि फर्स्ट कोड है, second, third, fourth, fifth and sixth, ये सिक्स्थ कोडोन है। यहाँ पे भी एक सिक्स्थ कोडोन है। तो ये जो सिक्स्थ कोडोन होता है ना, बड़ा खास होता है। उसका जो न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होता है उसमें होता है सी टी सी, ये सी टी सी, यहाँ पे भी सी टी सी, ये सी टी सी क्या है? साइटोसिन, थायमिन, साइटोसिन। हमने कहा ना वो कोड जो होते हैं वो ट्रिपलेट होते हैं, सारा बात करेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर में। तो ये सी टी सी ये क्या है? सिक्स्थ कोडोन है, सिक्स्थ कोडोन है किसका? डीएनए का है। डीएनए जो डीएनए कहां प्रेजेंट है? सिक्स्थ नंबर ऑफ क्रोमोसोम के शॉर्ट आर्म पर है। तो ये सिक्स्थ कोडोन जो है डीएनए पर मौजूद, जब ये ट्रांसक्रिप्शन शो करेगा डीएनए, डीएनए के ट्रांसक्रिप्शन से क्या बनेगा निशा पता है क्या?
कुछ पता है ट्रांसक्रिप्शन से क्या बनता है? अरे बोलिए।
No sir.
एमआरएनए बनता है, पढ़ाएँगे अगले चैप्टर में। एमआरएनए बनता है। एमआरएनए ये सिंगल स्टैंडर्ड, ये रहा एमआरएनए। अब इस एमआरएनए में भी छह कोड होगा, ये फर्स्ट नंबर होगा, यहाँ से यहाँ तक सेकेंड होगा, थर्ड होगा, फोर्थ होगा, फिफ्थ होगा और यहाँ पे सिक्स्थ कोडोन होगा। अगर ध्यान दीजिएगा, अगर सिक्स्थ कोडोन पर डीएनए में सीटीसी है तो एमआरएनए में यहाँ आएगा जी ए जी। ये सब कैसे हम बता रहे हैं आपको, हम नेक्स्ट चैप्टर में सिखाएँगे, आपको भी सीखना है ये चीज। नेक्स्ट, अभी बस आप इतना याद रखिए कि अगर डीएनए के सिक्स्थ कोडॉन सीटीसी कोड रखते हैं तो एमआरएनए के सिक्स्थ कोडॉन जो एमआरएनए उससे बनेंगे उसका कोड क्या होगा, जी ए जी। तो जो इससे पॉलीपेप्टाइड, जब इसका क्या होगा, एमआरएनए से क्या बनने वाला है, जल्दी बोलिए, प्रोटीन बनने वाला है। इसका जब होगा क्या, ट्रांसलेशन, तो क्या बनने वाला है, जल्दी बोलिए, प्रोटीन, मतलब क्या, पॉलीपेप्टाइड चेन बनने वाला है। तो ये रहा पॉलीपेप्टाइड चेन, कई सारे अमीनो एसिड होंगे। तो ये जो फर्स्ट नंबर कोड है, ये एक अमीनो एसिड लाया होगा यहाँ पे, amino acid one two three four five. जो सिक्स्थ नंबर का अमीनो एसिड होगा यहाँ पे, वो एक खास अमीनो एसिड होगा जिसका नाम होगा ग्लूटामिक एसिड। क्या नाम होगा, ग्लूटामिक एसिड। ये क्या है, सिक्स्थ अमीनो एसिड है, sixth amino acid polypeptide chain में। और यही है बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन, यही क्या है, बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन। तो ये तो नॉर्मल चेन हो गया। बोलिए नॉर्मल चेन कैसे बन रहा है, सभी को समझ में? अच्छा बोलिए, मैं सिक्स्थ कोडोन का ही जिक्र क्यों कर रहा हूं, आप समझ चुके होंगे। जो चेंज होने वाला है वो सिक्स्थ कोडोन में ही होने वाला है, इसलिए बाकी कोडोन का हम जिक्र नहीं कर रहे हैं सिक्सटीन क्रोमोसोम पे। क्या बात सभी को समझ में आ गया कि हम सिक्स्थ कोडोन का ही जिक्र क्यों कर रहे हैं, क्योंकि चेंज उसी में खेला कुछ होने वाला है। नॉर्मली बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन जो बना, इससे क्या होगा भाई, इससे ये बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन मिलके नॉर्मल हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस करेगा, ओके। और ये नॉर्मल हीमोग्लोबिन से नॉर्मल, नॉर्मल शेप्ड RBC बनेगा, नॉर्मल शेप्ड RBC बनेगा। नॉर्मल शेप्ड RBC कैसा होता है, आप मेरे पीछे देख लीजिए, दिख रहा होगा आपको, बाइकॉनकेव सर्कुलर, जहाँ पे ये RBC लिखा हुआ वहाँ पे धसा हुआ दिख रहा है निशा आपको, जहाँ पे RBC लिखा हुआ उसके जस्ट पीछे थोड़ा सा धसा हुआ डिप्रेशन दिख रहा है,
Yes sir.
वो कनकेव सरफेस है, उसके अपोजिट साइड से भी कनकेव सरफेस है, और सर्कुलर तो दिख ही रहा है, तो नॉर्मल शेप यही होता है। तो अगर RBC के अंदर हीमोग्लोबिन नॉर्मल बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन से बना है तो नॉर्मल RBC है, और वो अच्छे से O2 और CO2 का ट्रांसपोर्ट करेगा, बॉडी में सब कुछ नॉर्मल होगा। लेकिन अगर किसी कारणवश म्यूटेशन हो जाए, यहाँ जो म्यूटेशन होता है उसको बोलते हैं पॉइंट म्यूटेशन। मैं आपको म्यूटेशन के टाइप में फिर से याद दिलाऊँगा। पॉइंट म्यूटेशन का मतलब बस एक न्यूक्लियोटाइड का चेंजिंग हो जाए, बस एक न्यूक्लियोटाइड। पता है क्या होता है? पता है क्या होता है? ये जो आप देख रहे हो ना, किस कलर से लूं मैं, चलो इस कलर से लेता हूं। ये जो आप डीएनए में यहाँ पे थायमीन देख रहे हो ना, थायमीन, ये थायमीन हट के एडेनिन आ जाता है। क्या बोला? थायमीन हट के क्या आ जाता है? एडेनिन, मतलब thymine is replaced by adenine, हो गया पॉइंट म्यूटेशन। आप बताइए, तो यहाँ पे भी एडेनिन होगा, दोनों ही डीएनए में हुआ होगा, म्यूटेशन तो हुआ होगा। आप बताइए जी, अगर म्यूटेशन हो गया, एडेनिन आ गया, तो क्या यहाँ पे एमआरएनए का भी कोड चेंज होगा? राइट, जल्दी बोलिए, जल्दी जल्दी
होगा।
होगा। तो अगर सीटीसी था तो जीएजी आता था, और अगर सीएसी आ गया तो जीटीजी आएगा, सॉरी आरएनए है ना तो यहाँ यू होगा, जीयूजी आएगा। और जीयूजी क्या अब उस सेम अमीनो एसिड को रीड करने वाला है क्या? नहीं ना, कोई अलग अमीनो एसिड को रीड करेगा। तो ग्लूटामिक एसिड सिक्स नंबर पे नहीं आने वाला, क्या आ जाएगा? वैलिन एक अमीनो एसिड है वो आ जाएगा, राइट, वैलिन आ जाएगा। अब बताइए, नॉर्मली सिक्स नंबर पे क्या हुआ करता था? ग्लूटामिक एसिड, तो आप क्या बोलते थे बीटा पॉलीपेप्टाइड को नॉर्मल। क्या अब ये नॉर्मल बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन है या एबनॉर्मल? जल्दी बोलिए, एब नॉर्मल।
एबनॉर्मल।
अगर ये एबनॉर्मल बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन है तो हीमोग्लोबिन भी कैसा होगा? एब नॉर्मल, एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन। अब सुनिए, अभी हीमोग्लोबिन नॉर्मल एबनॉर्मल है, लेकिन RBC जब उसका सिंथेसिस हुआ तो वो नॉर्मल ही है, नॉर्मल शेप का है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन सुनिए, अब मैं बता रहा हूं कहानी। ये जो एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन है, इस जिसके के अंदर क्या है, वैलिन है सिक्स नंबर पे, इसके पास क्या टेंडेंसी होता है कि ये पॉलीमराइजेशन स्टार्ट कर देता है। पॉलीमराइजेशन का मतलब समझ रहे हैं? ऐसे जो बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन है कई सारे, वो आपस में ऐसे ऐसे जुड़ने लगते हैं आपस में। अगर बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन जुड़ने लगेंगे तो बताइए हीमोग्लोबिन क्या होने लगेगा, श्रिंक होने लगेगा कि नहीं? जल्दी बोलिए। अगर पॉलीमराइजेशन होगा तो चीजों का श्रिंकिंग होगा कि नहीं होगा? अगर श्रिंकिंग होने लगेगा तो देखिए अभी तो आपको ये पूरा अच्छा से फूला हुआ बाइकॉनकेव शेप का RBC दिख रहा है, तो बोलिए ये क्या होने लगेगा? जल्दी बोलिए क्या होने लगेगा? श्रिंक होने लगेगा कि नहीं होने लगेगा? और ऐसा तब होगा, ये पॉलीमराइजेशन तब होगा जब बॉडी में O2 की कमी होगी। कब होगी? जब बॉडी में O2 stress देखने को मिलेगा तो एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन श्रिंकिंग शो करने लगेगा, तो RBC भी श्रिंक करने लगेगी और वो श्रिंक होके एबनॉर्मल शेप में कन्वर्ट हो जाएगी, जैसे सिक्कल होता है, सिक्कल शेप ऐसा होता है, जैसा हसुआ का शेप नहीं होता, कचिया जिसको बोलते हैं, ऐसा। और ऐसा हीमोग्लोबिन का मेम्ब्रेन जो है, ये RBC की मेम्ब्रेन, ये हार्ड होने लगेगी और टफ होने लगेगी वो आ, और ये देख रहे हो नुकीला होने लगेगी, वो आपके ब्लड वेसल्स में जा जाके जगह जगह फंसने लगेगी हीमोग्लोबिन, और सर्कुलेशन हो जाएगा पुअर, ब्लड प्रेशर चेंज हो जाएगा।
ऐसे RBC को आपका स्प्लीन पहचान लेगा रिसेप्टर की मदद से और RBC को मारने लगेगा एबनॉर्मल शेप्ड RBC को, और आपको हो जाएगा एनीमिया, ब्लड की कमी हो जाएगी RBC के मरने की वजह से। कुल मिला के आपको एनीमिया हो जाएगा, इससे आपको जॉन्डिस भी हो जाएगा ब्लड के कमी की वजह से, RBC के मरने की वजह से। ये है Sickle Cell Anemia और उसका प्रभाव। यहां पर क्या बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन का अमाउंट घटा है निशा? क्या यहां पर बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन का अमाउंट घटा है निशा?
Yes sir.
नहीं घटा है ना, यही तो पकड़ना था। बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन उतना ही बना है जितना बनना था, उसका क्वालिटी चेंज हो गया, क्वांटिटी चेंज नहीं हुआ है। क्वालिटी चेंज हो गया पॉइंट म्यूटेशन की वजह से, और वो पॉइंट म्यूटेशन एक डीएनए में हुआ, उसकी वजह से आरएनए में प्रभाव आया और बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन में प्रभाव आया। उतना ही बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन बना, जब ऑक्सीजन स्ट्रेस आया तो वो जो क्वालिटी उसका चेंज हो गया था बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन का, उसकी वजह से वो श्रिंकिंग शो करने लगा पॉलीमराइजेशन करके, और RBC का शेप बदल गया, उसकी वजह से RBC मरने लगे, पुअर सर्कुलेशन हो गया, जॉन्डिस हो गया, एनीमिया हो गया, ऐसा हो गया। ये Sickle Cell Anemia है due to qualitative change in beta polypeptide chain. बोलिए Sickle Cell Anemia सभी को समझ में आया? जल्दी बोलिए,
Yes sir.
कोई दिक्कत है इसमें तो पूछ लीजिए, तब हम बढ़ते हैं Thalassemia पर, राइट। चलिए स्क्रीनशॉट लेना है ले, स्क्रीनशॉट लेना है ले लीजिए जल्दी से।
No sir.
ये सारा बात नोट्स में लिखा हुआ है, निशा आपको मैं बता दूंगा क्लास के बाद, ठीक है, नोट्स में कहाँ है।
Okay sir.
अब हम बढ़ते हैं Thalassemia की तरफ। अभी हम कंपैरेटिव स्टडी भी करेंगे Thalassemia का, ठीक है। Thalassemia, Thalassemia होता है कि डबल एस होता है या एक एस होता है, T H A L A होता है, T H A L A double S A E M I, Thalassemia का स्पेलिंग सही है ये, ठीक है, Thalassemia. अब देखिए इसमें क्या होगा, इसमें होना है क्वांटिटेटिव चेंज। क्या होना है? क्वांटिटेटिव चेंज होना है। किसका? Quantitative change in polypeptide chain of haemoglobin, polypeptide chain of haemoglobin. अब सुनिएगा, ये Thalassemia जो होता है ये दो प्रकार का होता है। एक होता है अल्फा Thalassemia, एक होता है अल्फा Thalassemia और एक होता है बीटा Thalassemia. अल्फा और बीटा। चलिए पहले अल्फा की बात कर लें। अच्छा, अगर आ, आ, कोई फीटस है, फीटस, ये फीटस है, तो फीटस के अंदर हीमोग्लोबिन क्या होगा? हीमोग्लोबिन का पॉलीपेप्टाइड चेन बोलिए, जल्दी बोलिए निशा, फीटस के अंदर जल्दी।
चार पॉलीपेप्टाइड चेन होगा ना फिटस के हीमोग्लोबिन में, जल्दी बोलिए। अरे अभी बताए थे दो अल्फा प्लस दो गामा, क्या है यार।
हाँ।
एडल्ट में बताइए, एडल्ट में आप ही बताइए हीमोग्लोबिन। एडल्ट में हीमोग्लोबिन दो दो प्रकार का होता है, एच बी ए वन और एच बी ए टू। इसकी बात हम नहीं करने वाले हैं, इसकी बताइए, इसकी एच बी ए वन की बताइए कौन कौन सा पॉलीपेप्टाइड चेन होंगे।
ए टू। दो अल्फा प्लस दो बीटा।
दो अल्फा दो बीटा। अब समझिए अल्फा Thalassemia में क्या होने वाला है। नाम ही रखा है अल्फा, तो अल्फा में ही कुछ होगा, उसका क्वांटिटी घटेगा। एक बात बताइए, अल्फा को बनाने वाले टोटल कितने अलील हैं? ईरान बताएगा। अल्फा को बनाने वाले टोटल कितने अलील हैं, जल्दी बोलो।
चार।
चार अलील है। अल्फा को बनाने वाले चार अलील हैं, चार allele for alpha polypeptide chain, right. अब देखना यहाँ पे मैं चार कंडीशन क्रिएट कर रहा हूं। हालांकि इतना नोट्स, इतना डिटेल में तुम्हारे नोट्स में नहीं लिखा हुआ, लिखने का मन हो तो लिख लेना, लेकिन अब तुमको पढ़ा देते हैं, मेडिकल कॉलेज में काम आएगा। मैंने सपोज किया इस चार में से एक में म्यूटेशन हो गया, चार में से एक में म्यूटेशन हो गया, म्यूटेशन इन वन अलील। यहां पे मैंने माना म्यूटेशन इन टू अलील, यहां पे मैंने माना म्यूटेशन इन थ्री अलील, और यहां पे मैंने माना म्यूटेशन इन फोर अलील। चारों अलील में म्यूटेशन हो गया। क्लियर? अब बताइए, अगर यहां पर ये म्यूटेशन हो गया एक अलील में, तो पता है यहां पे क्या होने वाला है? नॉर्मली जो है दो अल्फा चेन होता था और दो बीटा चेन होता था, पता है ना, दो अल्फा और ये दो बीटा है, दो अल्फा दो बीटा। लेकिन H B A two type वाले का पास भी ना दो अल्फा होता था, याद है, और इसके पास दो डेल्टा होता था, याद है। तो कुल मिला के यहाँ पे चार अलील है अल्फा को रीड करने के लिए, मतलब अल्फा पॉलीपेप्टाइड को बनाने के लिए। अगर एक में हो जाए म्यूटेशन तो बताइए तीन अल्फा, टोटल चार अल्फा होता है ना ह्यूमन के अंदर, क्योंकि आपको पता है haemoglobin A one A two दोनों टाइप है, तो टोटल चार अल्फा चेन तो है ना हीमोग्लोबिन के पास, दोनों दोनों अलग अलग टाइप के हीमोग्लोबिन मिला के। तो बताइए अगर एक में म्यूटेशन हो जाए, एक अलील में म्यूटेशन हो जाए, तो ओवरऑल यहाँ पे, और ऐसा म्यूटेशन होगा कि वो अलील रिसेसिव बन जाएगा और वो अल्फा पॉलीपेप्टाइड बनाएगा ही नहीं, ऐसा म्यूटेशन होगा। तो निशा आप बताइए, अगर एक म्यूटे, एक अलील में म्यूटेशन हो गया तो कितने अलील नॉर्मल रहे? जल्दी बोलिए।
तीन।
तीन अल्फा बन जाएगा कि ना बन जाएगा? और एक अल्फा नहीं बनेगा। अगले वाले में नवीन बताओ, दो में म्यूटेशन हो गया तो क्या होगा? जल्दी बोलो।
दो में अगर म्यूटेशन हो गया, हाँ तो कोई बात नहीं है, दो में अगर म्यूटेशन हो गया तो दो अल्फा बनेगा और दो अल्फा नहीं बनेगा।
वो मीटिंग में नहीं है।
तीन में म्यूटेशन हो गया, एक अल्फा बनेगा और तीन अल्फा नहीं बनेगा। चारों में म्यूटेशन हो गया तो चारों अल्फा चेन नहीं बनने वाले हैं। अब मैं आपको बताता हूं, अगर आपके अंदर तीन अल्फा भी है तो आप नॉर्मल हो, दो अल्फा तक भी है तो हाँ वो अलग बात है कि आप कैरियर हो, क्योंकि आपके अंदर ऐसा अलील है कि नेक्स्ट जनरेशन में जाएगा तो उसको प्रॉब्लम कॉज कर सकता है, कैरियर हो। अगर आपके अंदर, अगर आपके अंदर तीन में म्यूटेशन हो गया है, एक नॉर्मल है, तो आपके अंदर इतनी अल्फा चेन की कमी होगी, इतनी अल्फा चेन की कमी होगी तो आपको मैं अफेक्टेड बोलूंगा। और इस केस में तो death in embryonic condition, death in embryonic condition, foetus condition में डेथ हो जाएगा, बच्चा का जो फिटस है, मतलब फिटस जो है वो फिटस ही डेवलप नहीं हो पाएगा, तो वो तो पैदा नहीं, वो तो पैदा ही मरा हुआ होगा। अब बात आता है किसका, इस तीनों का। ये नॉर्मल है, इसको बस दिक्कत क्या आएगा कि ज्यादा आपको ये नहीं करना है एक्सरसाइज वगैरह, क्योंकि O2 की स्ट्रेस होगी तो आपको दिक्कत आएगी, ठीक है। दूसरा, इस वाले को कोई वही बात है, ज्यादा ये नहीं करना है। इस वाले को, इस वाले को मैं बोल रहा हूँ, हालांकि मैं बहुत डिटेल में जा रहा हूँ, इतना आपके सिलेबस में नहीं है। इस वाले को ब्लड ट्रांसफ्यूजन पर डिपेंड रहना पड़ेगा, इस वाले को dependent on, dependent on blood transfusion, dependent on blood transfusion, blood transfusion पर डिपेंड रहना पड़ेगा। अगर, अगर तुरंत इसको मेडिकल फैसिलिटी नहीं मिला, मेडिकल ब्लड लगातार ट्रांसफर मतलब ट्रांसफ्यूजन नहीं हुआ, इसका चेंज नहीं हुआ, तो ये पर्सन भी सर्वाइव नहीं कर सकता है। हाँ, ये दोनों नॉर्मली सर्वाइव कर जाएगा, लेकिन कैरियर है। कुल मिला के ये सब बात इतना लिखने की जरूरत नहीं है, आप बस इतना समझो, अल्फा पॉलीपेप्टाइड चेन की कमी हो गई है, खेला खत्म, म्यूटेशन हो गया है, अल्फा पॉलीपेप्टाइड चेन की कमी हो गई है। अच्छा, यहाँ पे आप देख पा रहे हो चार अलग अलग टाइप का वैरायटी है अल्फा Thalassemia में, चार अलग अलग केसेस बन रहे हैं, देख पा रहे हो आप कि कभी एक म्यूटेशन, कभी दो, कभी तीन, कभी चार। अब हम बात करते हैं बीटा Thalassemia की। अच्छा बताइए, बीटा Thalassemia में कोड करने के लिए यहाँ पे टोटल कितने एलील हैं? निशा जल्दी बोलिए। टू अलील है ना, ठीक है।
दो।
तो अब बताइए, हो सकता है कि दो में से एक अलील में म्यूटेशन हो जाए, म्यूटेशन इन वन अलील, और यहां हो सकता है कि म्यूटेशन कितने में हो जाए, mutation in both allele, two allele. तो बताइए यहां पे क्या होगा, यहां पे क्या होने वाला है, यहां पे एक अल्फा बनेगा और एक अल्फा नहीं बनेगा, यहां पे दोनों ही अल्फा नहीं बनेगा, समझ पा रहे हो? इसको बोलते हैं, जहां पर एक अल्फा कम से कम बन गया, इसको बोलते हैं बीटा Thalassemia माइनर।
और इसको बोलते हैं बीटा Thalassemia मेजर। अब आप बोलोगे सर यहाँ पे आप कहे कि अगर एक भी अल्फा नहीं मिलेगा तो एम्ब्रियोनिक कंडीशन में ही डेथ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि फिटस में भी तो अल्फा चाहिए, दो अल्फा, कम से कम एक भी रहा तो पैदा हो जाएगा वो, लेकिन बिल्कुल नहीं रहा तो उसका हीमोग्लोबिन ही नहीं बनेगा, वो पैदा नहीं होगा। तो सर ऐसे ही अगर यहाँ पर आप बात कर रहे, सॉरी सॉरी यहाँ बीटा होगा, अरे रे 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 बीटा होगा ना, सॉरी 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 बीटा होगा ना जी। सोए हो क्या आप लोग? सोए हो क्या? अगर म्यूटेशन हो गया एक एलील में तो एक बीटा बनेगा, एक बीटा नहीं बनेगा, यहाँ दोनों में होगा तो दोनों बीटा नहीं बनेगा। तो बच्चा बोलता है सर जब एक भी अल्फा नहीं बनता था तो बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ था, तो एक भी बीटा नहीं मरेगा, सॉरी एक भी बीटा नहीं बनेगा तो बच्चा जिंदा कैसे पैदा हो जाएगा? निशा कारण बता सकते हैं क्या? अरे हाँ या ना तो बोल दो कम से कम।
नो।
हाँ नवीन बताओगे क्या कारण?
सर एक बार फिर से बोलिएगा।
चलिए आप क्लास से बीच में बाहर गए तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, वीडियो देखिएगा, ठीक है। चलिए ये जो टू बीटा नहीं बना यहाँ पर, ये जो टू बीटा नहीं बना यहाँ पर, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अरे बीटा तो एडल्ट के अंदर पाया जाता है ना, बच्चा पैदा हो जाएगा। फीटस में कहीं पे बीटा ग्लोबिन चेन है क्या? बीटा पॉलीपेप्टाइड चेन है क्या? नहीं है, नहीं है। कहाँ है बीटा? नहीं है। अल्फा की जरूरत है और गामा की जरूरत है, गामा की हम बात ही नहीं कर रहे हैं। अल्फा की जरूरत है और गामा की जरूरत है। बीटा अगर नहीं भी रहा कोई दिक्कत नहीं है। हाँ पर्सन जब जिंदा पैदा पैदा हो जाएगा, जिंदा होगा, बीटा नहीं है तो पैदा हो जाएगा, लेकिन वही है उसको भी लगातार ब्लड ट्रांसफ्यूजन पर डिपेंडेंट रहना पड़ेगा मेजर वाले केस में। कुल मिला के इतना तामझाम मैंने आपको बता जरूर दिया, आप स्क्रीनशॉट ले लो। इतना तामझाम आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। अब मैं आता हूँ सीधा सीधी आपको, आपके लेवल पर आपको बात बताता हूँ। Thalassemia जो है ना, ये जो Thalassemia की मैं बात कर रहा हूँ, थैलेस टी एच ए एल, अरे यार फिर से स्पेलिंग गलत हो गया, T H A L A double S A E M I A, thalassemia. Thalassemia दो प्रकार का होता है, एक अल्फा और एक बीटा, ठीक है। देखिए होता क्या, मैं आपको बताऊं बच्चों, ये अल्फा और बीटा चेन के बीच में एक इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट करता है। नॉर्मली एक एडल्ट हीमोग्लोबिन में दो अल्फा प्लस दो बीटा होना चाहिए, होना ही चाहिए। अगर मान लिया जाए अल्फा चेन की कमी हो गई तो बीटा चेन का अमाउंट बढ़ जाएगा। अगर मान लिया जाए बीटा चेन की कमी हो गई तो अल्फा चेन का अमाउंट बढ़ जाएगा, ऐसा होता है। तो अगर अल्फा Thalassemia हुआ है तो मान लिया जाए अगर दो अल्फा दो बीटा होता, मान लिया जाए अगर अल्फा Thalassemia हुआ है तो एक अल्फा चेन अगर नहीं बन रहा, और मैं किसकी बात कर रहा हूँ, human adult haemoglobin H B A one की, अगर अल्फा चेन नहीं बन रहा मान लिया जाए तो क्या हो जाएगा पता है, वहां पे?
एक अल्फ़ा रहेगा और तीन बीटा बन जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? नॉर्मली तो क्या होता है? टू अल्फ़ा अल्फ़ा टू और बीटा टू। नॉर्मली ऐसा होता है, ऐसे लिखते हैं, ठीक है? अगर मान लिया जाए कि अल्फ़ा Thalassemia हुआ है तो एक अल्फ़ा नहीं बना तो alpha one beta two beta three लिख सकते हो, सॉरी बीटा थ्री। दोनों अल्फ़ा नहीं बना तो वहाँ बीटा फोर होगा। उस केस में वो पर्सन सर्वाइव नहीं करेगा, पैदा नहीं होगा। तो ऐसा वाला पर्सन जो अल्फ़ा वन बीटा थ्री है, मतलब उसके अंदर अल्फ़ा की कमी है, एक अल्फ़ा की कमी है, एबनॉर्मल हीमोग्लोबिन है वो, जिसके अंदर अल्फ़ा की कमी है, अल्फ़ा चेन की कमी और बीटा चेन की अधिकता है। अच्छा, अगर बीटा Thalassemia है तो बीटा Thalassemia में आप क्या बोलोगे? बीटा चेन की कमी है तो दो प्रकार से हो सकता है। हो सकता है कि अल्फ़ा, हाँ ठीक है, या हो सकता है ये बीटा चेन जो है, ए, मतलब कि एक बीटा का कमी हुआ हो तो अल्फ़ा टू से थ्री हो गया, हो सकता है ना, अल्फ़ा थ्री बीटा वन, हो सकता है कि दोनों ही बीटा चेन ना बना हो तो अल्फ़ा फोर हो जाएगा, ये पर्सन सर्वाइव कर जाएगा। मतलब ये सरपंच, ये पर्सन कब सर्वाइव करेगा? जब इसको आप ब्लड ट्रांसफ्यूजन लगातार देते रहो, ब्लड, क्योंकि ये पर्सन तो पैदा ही नहीं हो पाएगा ना, जन्म होने से पहले आप थोड़ी ना ब्लड ट्रांसफ्यूजन करा दोगे बच्चे का, फिटस का, ये तो पैदा ही नहीं हो पाएगा। ये पर्सन पैदा हो जाएगा, ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत है क्योंकि उसका भी अल्फा इफेक्टेड है, अल्फा Thalassemia है। यहाँ पर ये पर्सन, ये पर्सन जो है एक बीटा गया है, ये अल्फा Thalassemia माइनर है, ये पर्सन भी सर्वाइव कर जाएगा, ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत पड़ेगी और मेडिकल सपोर्ट की जरूरत। ये पर्सन अल्फा फोर है, ये अल्फा फोर सर्वाइव मतलब कि पैदा हो जाएगा, लेकिन इसको ये अल्फा Thalassemia मेजर है, ये पैदा हो जाएगा क्योंकि पैदा होने के लिए बीटा की जरूरत नहीं है, पैदा हो जाएगा, लेकिन इसको भी बहुत ज्यादा ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत है। कुल मिला के आप बस इतना याद रखो कि अल्फा के केस में अल्फा चेन की कमी हुई है, बीटा के केस में बीटा चेन की कमी हुई है। जितना अल्फा कम होगा उतना ही बीटा का अमाउंट बढ़ जाएगा, क्योंकि दोनों के बीच में इक्विलिब्रियम एडजस्ट करता है। ऐसे ही बीटा के केस में है। कुल मिला के आप ये बताओ, अल्फा Thalassemia हो या बीटा Thalassemia हो, माइनर मेजर का केस मैंने बता दिया, बहुत ज्यादा बीटा कम हो गया तो मेजर, बहुत ए, एक कम हुआ तो माइनर। कुल मिला के यहाँ पर जो पॉलीपेप्टाइड चेन है उसका पूरा का पूरा अमाउंट घट रहा है या क्वालिटी चेंज हो रहा है? निशा,
अमाउंट घट रहा है।
हाँ, किसी न किसी पर्टिकुलर का पूरा का पूरा अमाउंट ही घट रहा है, इसीलिए Thalassemia एक प्रकार का कैसा है, क्वांटिटेटिव डिसऑर्डर है। बोलिए क्लियर है? बोलिए क्लियर है?
यस।
निशा क्लियर है?
Yes.
Irhan clear है? ये था आपका, ये था आपका Thalassemia.
Yes sir yes.
नवीन अगर आपको समझ में नहीं आया कोई बात नहीं है, वीडियो अपलोड होगा तो आप देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप बीच में क्लास से बाहर चले गए, हाँ नेट खत्म हो गया था तो आप बाहर चले गए, तो आप वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है।
हाँ सर बीच में नेट खत्म हो गया था।
तो हमने क्या किया, आज Thalassemia को भी खत्म कर लिया। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, वन टू थ्री क्लिक।
One two three click, one two three click. चलिए अब आप क्या कीजिएगा, एनसीईआरटी में, ट्वेल्थ एनसीईआरटी में अगर आपको पढ़ना है डिसऑर्डर के बारे में तो मैं बता रहा हूं कहां पे लिखा है। जिनका ओल्ड एनसीईआरटी होगा, ओल्ड एनसीईआरटी होगा जिनका, तो वो पीछे जाइएगा जहां दिया है सप्लीमेंट, पेज नंबर होगा, पेज नंबर होगा 289, वहां पे लिखा होगा Thalassemia, वहां पे लिखा होगा Thalassemia, S E M I A होता है जी, ए नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, Thalassemia, ठीक है, Thalassemia वहां से पढ़ लीजिएगा। और, और बता रहा हूं, रुक जाइए वन सेकेंड जस्ट। और पेज नंबर 89 पर लिखा होगा Sickle Cell Anemia, ये पूरा पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और जिनका न्यू एनसीईआरटी होगा, न्यू एनसीईआरटी होगा, उनका पेज नंबर 89 पर ही, पेज नंबर 89 पर ही दोनों ही डिसऑर्डर दे रखा होगा, Thalassemia भी और Sickle Cell Anemia भी, वो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए इतना पढ़ के आइएगा, फिर नेक्स्ट क्लास में हम सारे जेनेटिकल डिसऑर्डर को एक साथ डिस्कस करके खत्म करने की कोशिश करेंगे और फिर हम स्टार्ट करेंगे।